हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका अपने चैनल basic knowledge में। दोस्तों आप लोगों का अब सोशल साइंस का वीकली टेस्ट होने वाला है। दोस्तों बता दो, सोशल साइंस का एग्जाम आप लोग जितने सारे एग्जाम्स होते हैं, ठीक है, चाहे फिजिक्स का, सॉरी साइंस का, मैथ का, हिंदी का, इंग्लिश का, जितना भी एग्जाम होता है सभी में एक टफेस्ट एग्जाम होता है सोशल साइंस का, क्योंकि दोस्तों बोर्ड एग्जाम में भी इसका सवाल जो पूछता है ना थोड़ा दूसरा टाइप का पूछता है। तो इसलिए सवालों को देखिए, जितने सारे एक्सपीरियंस के आधार पर आप लोग सामने सवाल लेकर आए इसमें सब लोग एग्जाम में जरूर मिलेंगे और ये बोर्ड एग्जाम में जरूर हेल्प करेगा। साथ ही साथ जो आप लोग वीकली टेस्ट एग्जाम होने वाला है ना उसके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो एक एक सवालों को देखिए, उसको याद कीजिए और समझ जाइए। फ्रांस की क्रांति कब हुई? दोस्तों फ्रांस की क्रांति हुई थी 1789 में, याद रखिए, ठीक है, याद रखिए फ्रांसीसी विद्रोह और फ्रांस की क्रांति अलग अलग है। तो फ्रांस की क्रांति हुई थी 1789 में और आप लोगों के लिए होमवर्क है कि फ्रांस में विद्रोह कब हुआ था, फ्रांस में विद्रोह कब हुआ था, कमेंट में जरूर बोलिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बोर्ड एग्जाम पूछा गया था विद्रोह वाला। सामाजिक उपबंध नामक पुस्तक का लेखक कौन था दोस्तों? तो सामाजिक उपबंध नामक पुस्तक का जो लेखक था वो थे कौन? रूसो, ठीक है। सामाजिक उपबंध नामक दोस्तों एक पुस्तक है और इसका लेखक कौन है? रूसो, याद रखिएगा। यंग इटली की स्थापना किसने किया दोस्तों? यंग इटली और यंग यूरोप दोनों का स्थापना जो किया था ना वो मेजिनी ने किया था। देखिए यंग यानी कि इसमें यंग लोगों का समूह था और ये एक गुप्त संगठन था, जो यंग इटली सोसाइटी था ना ये गुप्त संगठन था और इसका जो स्थापना ये मेजिनी, जिसको जीसेपे मेत्सिनी भी बोलता है, क्या जीसेपे मेत्सिनी भी बोलता है, वही ने, उसी ने इसकी स्थापना किया था यंग इटली सोसाइटी और यंग यूरोप सोसाइटी का, ठीक है। इटली का एकीकरण कब पूरा हुआ? देखिए इटली क्या पहले बहुत सारे देशों में विभक्त था, बटा हुआ था, तो उसको जो एक किया ना, इसी प्रोसेस को एकीकरण, एकीकरण मतलब क्या, एक करना। तो एकीकरण कब हुआ, पूरा एक कब हुआ? तो ये हुआ दोस्तों 1870 में। बहुत लंबा कहानी है, ठीक है, बताएंगे आप लोगों को। तो ये 1870 में दोस्तों इटली का एकीकरण पूरा हुआ था। शुल्क संघ जल वेराइन की स्थापना किसकी पहल पर हुई? तो ये दोस्तों प्रसा के पहल पर हुई थी। जो जल वेराइन याद रखिएगा, जल वेराइन की जो स्थापना है दोस्तों किसकी पहल पर हुई? जो शुल्क संघ जल वेराइन की स्थापना हुई जो ये प्रसा की पहल पर हुई, ठीक है। 1789 में फ्रांस की क्रांति के समय किसका शासक था? जी 1789 में जब फ्रांस की क्रांति हुई थी उस वक्त फ्रांस पर किसका शासन था? तो उस वक्त दोस्तों फ्रांस पर लुई सोलहवां का शासन था। फ्रांस की क्रांति हुई, धुआंधार हुई, दमदार हुई, जबरदस्त हुई और उस क्रांति के कारण लुई सोलहवां को उसकी गद्दी से उतार कर फेंक दिया गया, ठीक है, और उसकी जगह पर नेपोलियन वहां का शासक बना था। तो इसका जो सही उत्तर हो गया लुई सोलहवां। फ्रांस की क्रांति के समय लुई सोलहवां शासन में था और इसी कारण फ्रांस की क्रांति हुई थी, क्योंकि ये लोगों पर मनमानी करता था, ठीक है, लोगों को उतना पसंद नहीं था, तो इसको उतार फेंक दिया था। द स्पिरिट ऑफ लॉ नामक पुस्तक का लेखक काफी महत्वपूर्ण सवाल है। द स्पिरिट ऑफ लॉ नामक पुस्तक का जो लेखक है ना दोस्तों वो है मॉन्टेस्क्यू। कौन है? रेस्क्यू नहीं, मॉन्टेस्क्यू वही।
यह कथन किसका है? जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है। मतलब सर हमने तो ये सुना था कि कोई आदमी छींकता है, फ्रांस कैसे छींकेगा? तो छींकना मतलब छींकना नहीं है, ठीक है। फ्रांस छींकता है मतलब जब जब भी फ्रांस में कोई हलचल होती है ना, फ्रांस में कोई भी घटना होती है तो पूरे यूरोप में हलचल मच जाती है, ठीक है। समझ गए फ्रांस छींकता का अर्थ क्या है, ठीक है। जैसे आपके बॉडी, आप आप हाँ छींकते हैं तो आपको पूरे बॉडी में हलचल हो जाता है ना, उसी प्रकार जब फ्रांस छींकता है तो पूरे यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है। यानी कि जब फ्रांस में कोई भी घटना घटती है, कोई भी चीज़ क्रांति विद्रोह होता है तो पूरे यूरोप में हलचल मच जाता है। तो ये बात किसने कहा था? ये कहा था मेटरनिक ने, ठीक है। मेटरनिक एक अजूबा आदमी था, ये अलग अलग बात कहने के लिए पूरा प्रसिद्ध था, ठीक है। क्या क्या बोल देता था ना, मतलब गजब गजब। जर्मनी का एकीकरण का पूर्वा, जिस प्रकार दोस्तों इटली का एकीकरण हुआ उसी प्रकार जर्मनी भी बहुत सारे राज्यों में बटा हुआ था, तो उसका एकीकरण हुआ अठारह सौ इकहत्तर में। देखिएगा ध्यान से याद रखिए, जर्मनी का एकीकरण अठारह सौ इकहत्तर और जो इटली का एकीकरण है वो दोस्तों अठारह सौ सत्तर। डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव में एग्जाम पूछता है कई बार, तो इसको याद रख लीजिए। फ्रेडरिक सरयू कौन था दोस्तों? तो फ्रेडरिक सरयू एक फ्रांसीसी चित्रकार थे, ठीक है। कौन थे? फ्रांसीसी चित्रकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रांस की क्रांति कब हुई? तो आपको पहले ही हम बता दिए सेवनटीन नाइन, सेवनटीन एटी नाइन में। तो डेट भी याद रख लीजिए, चौदह जुलाई दोस्तों, चौदह जुलाई सेवनटीन एटी नाइन में फ्रांस की क्रांति हुई थी। फ्रांस की क्रांति का अग्रदूत किसे कहा जाता है? तो दोस्तों फ्रांस की क्रांति का जो अग्रदूत है ना, उसे मतलब रूसो को कहा जाता है। किसको? रूसो को फ्रांस की क्रांति का अग्रदूत। देखिए दो बार देख लीजिए, तीन बार देख लीजिए, लेकिन दिमाग में सब घुसा लीजिए। बिस्मार्क जर्मनी का चांसलर कब बना? तो बिस्मार्क दोस्तों जर्मनी का चांसलर बना था अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में। देखिए अठारह सौ इकहत्तर में जर्मनी का एकीकरण भी हुआ था और उसी साल जर्मनी का चांसलर भी बन गया कौन? बिस्मार्क। याद रखिएगा इसे। पहले तुम मनुष्य हो, जी हाँ बिल्कुल मनुष्य हैं, उसके बाद किसी देश का नागरिक या अन्य कुछ, यह कथन किसका है? ठीक है, पहले तुम मनुष्य हो, उसके बाद कहोगे ना हाँ चलो मैं भारतीय हूँ, मैं ऑस्ट्रेलियन हूँ, मैं पाकिस्तानी हूँ। भाई पाकिस्तान तो आप लोग कहना नहीं चाहोगे, ठीक है। वैसे पाकिस्तान <laughs> कौन कहलाना चाहेगा भाई पाकिस्तानी, समझ रहे हो, कहाँ हिंदुस्तान, ठीक है, कहाँ पाकिस्तान। तो पहले मैं तुम मनुष्य, उसके बाद किसी देश का नागरिक या अन्य कुछ, यह कथन किसका है दोस्तों? तो ये कहा था रूसो ने। किसने कहा था? रूसो। चलिए, विश्वकोश नामक ग्रंथ की रचना किसने की? महत्वपूर्ण सवाल है, याद रख लीजिए। दो इसको क्या था? दिदरो ने। किसने? दिदरो ने विश्वकोश नामक ग्रंथ की रचना की थी। ऐसी सरकार या शासन व्यवस्था जिसकी सत्ता पर किसी प्रकार का कोई अंकुश नहीं होता कहा जाता है, क्या कहा जाता है? उसे निरंकुश शासन व्यवस्था कहा जाता है। देखिए भैया कोई अंकुश नहीं रहेगा तो निरंकुश होगा, लगाम नहीं रहेगा। मतदान के अधिकार को क्या कहते हैं दोस्तों? तो मतदान के अधिकार को मताधिकार कहते हैं, याद रखिए, तो जानते ही हैं। वास्तिल किले का पतन कब हुआ? तो ये हुआ था 1789 में, याद रखिएगा, और नोट द डेट 1789, ऑप्शन नंबर हुआ बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न दोस्तों, 1815 में आयोजित वियना सम्मेलन की मेजबानी किसने की? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है दोस्तों, वियना सम्मेलन डायरेक्ट इस सब्जेक्ट में भी आता है, आप लोग बताएंगे वियना सम्मेलन कब, क्या है, कब हुआ था, क्यों हुआ था, कहाँ हुआ था। याद रखिए वियना नामक जगह में एक सम्मेलन हुआ दोस्तों, जिसे वियना सम्मेलन कहा जाता है, और ये कब हुआ था? ये हुआ दोस्तों 1815 में, ठीक है। और इसकी मेजबानी किसने किया दोस्तों वियना सम्मेलन की? तो वियना सम्मेलन की मेजबानी जो किया दोस्तों वो किया था मेटरनिक ने। किसने? मेटरनिक ने।
अगला प्रश्न है, लिब्रे क्या था दोस्तों? तो लिब्रे एक फ्रांसीसी मुद्रा है, ठीक, जैसे हम लोग का रुपया है ना, वैसे फ्रांस का मुद्रा क्या है? लिब्रे। तो हम लोग बोलते हैं एक रुपया, दो रुपया, बोले एक रुपया, एक, वो लोग बोलेगा एक लिब्रे, दो लिब्रे, ठीक है। स्वतंत्रता समान, स्वतंत्रता समानता एवं बंधुत्व का नारा किस क्रांति की देन है? ठीक है, तो ये दोस्तों फ्रांसीसी क्रांति की देन है। कौन सा क्रांति? फ्रांसीसी क्रांति। तभी ना स्वतंत्रता की हमें स्वतंत्रता चाहिए, समानता, सब एक साथ मिलकर समान और बंधुत्व मिल, बंधु बनकर, मतलब एक साथ मिलकर एकजुट होकर फ्रांस की क्रांति में एक साथ दिए थे। तो ये फ्रांसीसी क्रांति के कारण ही ये संभव हुआ था। मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है किंतु सर्वत्र बंधनों में जकड़ा हुआ है, यह कथन किसका है, किस दार्शनिक का है? बिल्कुल ये सही बात है। आप पैदा तो स्वतंत्र हुए, तब आप पर कोई रोक नहीं था, कोई मतलब, क्या बोलते हैं उस पर, प्रेशर नहीं था, रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं थी। लेकिन अब जैसे जैसे बड़े होते जाते हो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज बढ़ती जाती है, आप सर्वत्र चारों तरफ के बंधनों से जकड़ते जाते हो। बचपन में होते हो सब खेलते हो, अपना दोस्त से जो झगड़ा हो गया बस उसी का टेंशन, बाकी थोड़ा बड़ा हुआ तो पढ़ाई का टेंशन, उससे बड़ा हुआ तो और जॉब का टेंशन, अब उसका शादी हो गया उसके बाद और टेंशन, समझ रहे हो? तो टेंशन मतलब जकड़ा हुआ है सर्वत्र बंधनों से। तो रूसो ये बात किसने कहा था? रूसो। देखो कितना एक्सपीरियंस आदमी था भाई रूसो, ठीक है। अगला प्रश्न है, किसके कल्पनादर्श में एक आदर्श समाज की कल्पना की गई? तो दोस्तों फ्रेडरिक सरियो। देखिए कल्पनादर्श या यूटोपिया क्या होता है? एक ऐसे समाज की कल्पना होती है दोस्तों जिसका सच में साकार होना असंभव है। आप सोचो ना भाई, ऐसा समाज कभी संभव हो सकता है जहाँ पर कोई चोरी डकैती नहीं होगा, किसी को कोई गाली नहीं देगा, किसी को कोई मारेगा नहीं, कोई किसी का निंदा नहीं करेगा, समझ रहे हो? ऐसा कभी भी हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? फ्रेडरिक सरियो, ऑप्शन नंबर घ बिल्कुल आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यंग इटली की स्थापना किसने की दोस्तों? तो यंग इटली की स्थापना किया था मेत्सिनी ने या मेजिनी, जो बात बोलो वही बात सही है, ठीक है। तो ये था दोस्तों आप लोगों का बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल जो आप लोग एग्जाम के लिए बहुत शानदार रोल अदा करेगा। तो एक एक सवाल को देख लीजिए, ठीक है, ताकि आप लोग एग्जाम में बहुत हेल्प हो सके, ठीक है। सभी को शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि सभी लोग इसका लाभ ले पाएँ। और यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जिस प्रकार हिंदी में आप लोग इंग्लिश में जितना हम पढ़ाए थे, ठीक है, उस चैप्टर में उसी शायद उससे बाहर नहीं आया था। तो बिल्कुल सोशल साइंस पढ़िए, ठीक है। सोशल साइंस थोड़ा सा है टफ, क्योंकि ये आप कोई नहीं कह सकता यही वाला सवाल आएगा, पर आप मैं सवाल दे रहा हूँ, आप लोग देखिए, एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा सारे, ठीक है। हाँ, जो समझा रहा हूँ उसको समझ भी लीजिए ताकि कोई कोई दिक्कत ना हो। चलिए तो love you all, thank you all of you, अभी इतना ही, फिर नेक्स्ट में जल्द मिलेंगे, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।